Hey guys, what's up, good morning everyone. तो कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to your own channel Deepak Yadav science academy. Welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of thirty first of October 2020। आज है तारीख 31 अक्टूबर 2020 और है सैटरडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे। और गाइज आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए और ये The Hindu Newspaper चाहिए तो आपको करना क्या है, डाउनलोड करना है टेलीग्राम। टेलीग्राम डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स आएगा, सर्च बॉक्स में ये टाइप करना दीपक यादव IAS अकेडमी, आपको ये चैनल मिल जाएगा। नहीं मिलता है चैनल कोई बात नहीं, इस चैनल का लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, इस लिंक को क्लिक करो और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि यहाँ पे आपको डेली The Hindu Newspaper मिलता है। उसके साथ जो The Hindu Newspaper में हमारे Current Affairs आते हैं, उस Current Affairs का एक बैकग्राउंड पोर्शन आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल आज हमारे न्यूज़पेपर में एयर क्वालिटी इंडेक्स के बारे में बताया हुआ है, तो आपको यहाँ पे डिटेल में बता रखा है एयर क्वालिटी इंडेक्स है क्या चीज़, और जो एयर क्वालिटी इंडेक्स में कौन-कौन से हम लोग कलर इंडिकेशन देते हैं जिसके थ्रू हम लोग पता लगाते हैं एयर की कौन सी क्वालिटी है। यानी ये सारी चीज़ें न्यूज़पेपर में आपको नहीं दी हुई हैं, उसका background analysis answer writing form, form करके आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दी जाती है। ओके, नाउ आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करके आप चैनल को सपोर्ट दिखा सकते हो, आपको कुछ नहीं करना है, एक छोटा सा सब्सक्राइब का बटन दबाना है। तो बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले कुछ क्वेश्चंस लेंगे, जैसे कि हम लोग डेली कुछ क्वेश्चंस को लेते हैं। और तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखो कल हमने एक आर्टिकल पढ़ा था स्टबल बर्निंग को लेकर, डिटेल में हमने उस आर्टिकल को कवर किया था, मैंने वहाँ पे आपको सॉल्यूशन भी बताया था। तो आप लोगों को आज बताना है क्या है हमारा सॉल्यूशन, स्टबल बर्निंग का सॉल्यूशन क्या है, हम लोग स्टबल बर्निंग को कैसे रोक सकते हैं, ये आप लोगों को नीचे comment में बताना है। और सेकंड क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ पर मैप बेस्ड होगा, मैप में आप लोगों को जाकर देखना है फ्रांस को, ठीक है, क्योंकि आजकल इशू चल रहा है फ्रांस को लेकर बहुत ज़्यादा, तो फ्रांस को जाकर देखना फ्रांस की नेबरिंग कंट्रीज़ कौन-कौन सी हैं, उन सारी नेबरिंग कंट्रीज़ के जो नेम है वो नीचे comment सेक्शन में आके टाइप कर देना, जिससे मुझे पता चल जाएगा कि हाँ आप लोगों ने जाकर फ्रांस को मैप में जाकर देख लिया है। ओके, तो स्टबल बर्निंग का सॉल्यूशन और सेकंड क्वेश्चन इज फ्रांस को वो जाकर मैप में देखना। ओके, नाउ एक थर्ड क्वेश्चन भी देना चाहता हूँ, बहुत मन है, चलो मैं दे देता हूँ, आपके लिए ऑप्शनल रहेगा, आप दो इसका आंसर या मत दो। देखो थर्ड क्वेश्चन में आप लोगों को बताना है, देखो अभी हाल ही में टू प्लस टू मीटिंग हुई है इंडिया और यूएस के बीच में, ठीक है, और ये इसके ऊपर मैं एक डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, कल ही मैंने इस वीडियो को अपलोड किया है। टू प्लस टू मीटिंग में बेका एग्रीमेंट क्या है, लेमुआ एग्रीमेंट क्या है, कोमकासा क्या है, G S O M I A क्या है, ये सारे मैंने एग्रीमेंट्स डिटेल में कवर करे हैं कल ही। तो वो वीडियो अपना आपने अभी तक नहीं देखी है तो उसे जाकर देख लेना, उस वीडियो का लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, उसको ज़रूर जाकर देख लेना, वो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, उसमें सारे एग्रीमेंट्स मैंने कवर कर लिए हैं। ओके, तो जो अभी टू प्लस टू मीटिंग हुई है उसमें अभी बेका एग्रीमेंट हुआ है, ठीक है, बेका एग्रीमेंट हुआ है, इससे इंडिया को क्या बेनिफिट मिलेंगे, क्या ये एग्रीमेंट आपकी नज़रिए में सही है?
आप लोगों को इसके बारे में बताना है, ठीक है। ऑप्शनल है, बताओ या मत बताओ, दो क्वेश्चन तो बताना ही बताना है, इन तीनों में से दो के आंसर आप लोगों को, सभी लोगों को कमेंट करना है। और एज ऑलवेज हमारा जो टारगेट है वो है 350 प्लस लाइक्स का, तो आप लोग वीडियो को लाइक करके सपोर्ट दिखा सकते हैं। 350 लाइक का हम लोगों ने टारगेट रख रखा है। डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पेज नंबर वन पे आप लोगों को सबसे पहला यहाँ पे एक छोटा सा आर्टिकल ये दिखेगा। फ्रांस में बहुत ज़्यादा बवाल चल रहा है इस समय, काफ़ी सारी चीज़ों को लेकर। आज मैं फ्रांस का पूरा किस्सा ही इसी लेक्चर में ख़त्म करूंगा और ये हमारा वर्ल्ड पेज पे जो है फ्रांस के इशू के बारे में बताया है, तो मैं आपको वर्ल्ड पेज पे ये सारी चीज़ें समझाऊंगा। ओके, यहाँ पे हालांकि मैं बता देता हूँ, अभी परसों जो है फ्रांस में नाइफ अटैक हुआ है चर्च में, ठीक है, नाइफ अटैक हुआ है। नीस एक कंट्री है फ्रांस में, वहाँ पे एक चर्च है नोट्रे डैम चर्च, तो वहाँ पे नाइफ नाइफ अटैक हुआ है और उसके रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स वहाँ पे देखने को मिल रही हैं। और कल जो है फ्रांस ने अपने सेवन थाउजेंड सोल्जर्स को भी डिप्लॉय कर दिया है, फैला दिया है। और एक और प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को मिली, और वो प्रॉब्लम थी एक हमारी, आप कह सकते हो अभी जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, सारी मुस्लिम कंट्रीज़ वो क्या कर रही हैं, फ्रांस के प्रोडक्ट को बॉयकॉट कर रही हैं। वो क्यों कर रही हैं, यहाँ पे दो तीन सिचुएशन है जो आपको समझनी है फ्रांस को लेकर, तो उसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। आगे वर्ल्ड पेज आता है हमारा, तो उसमें वर्ल्ड पेज पर हम लोग बात करेंगे, ओके, क्योंकि वहाँ पे डिटेल में आर्टिकल दे रखा है। तो अभी यहाँ पर छोटा सा आर्टिकल दे रखा है, पेज नंबर थर्टीन में डिटेल पे दे रखा है, तो उसे हम लोग वहीं पे कवर करेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग को ये देखने को मिलेगा, new wage code bars bonus for those facing sex abuse charges. New wage code लेकर आए हैं। देखो एक क्या मतलब सॉल्यूशन निकाला है सेक्सुअल हैरेसमेंट का, कि अगर कोई सेक्सुअली हैरेस करता है किसी को तो जो उसका बोनस है वो नहीं दिया जाएगा, वो अपना बोनस जो है वो खो देगा, ठीक है, उसका एम्प्लॉयर जो है उसको बोनस नहीं देगा अगर यहाँ पे ऐसा कुछ देखने को मिलता है किसी पर्सन के द्वारा सेक्सुअली हैरेसमेंट देखने को मिलता है तो। क्योंकि ऑल ओवर देखो मनी जो है इंपॉर्टेंट है सभी के लिए, मनी जो है सभी के लिए इंपॉर्टेंट होती है, तो यहाँ पर एक एडिशनल डिटरेंट का काम कर सकती है। कहीं ना कहीं यहाँ पे इसका भी असर पड़ सकता है लोगों के ऊपर, जो कि हम लोग सेक्सुअल हैरेसमेंट को टैकल आउट कर सकें इस वजह से। और इसके अलावा हमारा जो एक्ट है वो तो हमारा लागू रहेगा रहेगा। कौन सा prevention of sexual harassment law 2013, ये लॉ तो हमारा चलता ही रहेगा, लेकिन साथ ही साथ हम लोग एक ये भी है कि इस स्टेप के थ्रू हम लोग आगे बढ़ सकते हैं इस बोनस को कट करने के बाद, क्योंकि यहाँ पर कोई भी एम्प्लॉयज़ होगा अगर उसको मनी नहीं दिया जाएगा, उसे अगर पता है पहले से कि हाँ मेरा, मैंने अगर ऐसा काम कर दिया तो मैंने जितनी मेहनत करी है, मेरा मेरे मेहनत का काम ही, काम मेरे मेहनत का पैसा नहीं मिलेगा, तो फिर ऑब्वियस सी बात है कहीं ना कहीं ये चीज़ें कम होती हुई नजर आएंगी। ओके, नाउ हुआ ये आर्टिकल हमारा कंप्लीट।
नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग को ये नजर आएगा, यहाँ पर मोर इंसेंटिव्स के ऊपर बात हो रही है और इंडिया की इकोनॉमी को लेकर। इंडिया जो है कोई क्लोज्ड इकोनॉमी नहीं है, ऐसा हमारा नीति आयोग ने बोला। और जो नीति आयोग के यहाँ पे डायरेक्टर वगैरह हैं, इन्होंने काफ़ी सारी बातें बोली और उसको देखते हुए क्या बोला गया है, जो इंसेंटिव्स है उसको इंक्रीज करा जाए, यानी कि जो मैन्युफैक्चरिंग इन्वेस्टमेंट है उसके लिए जो इंसेंटिव वगैरह देती है सरकार, उसको अगर इंक्रीज कर दे तो ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे। ओके, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जो गवर्नमेंट है वो सेट कर रही है, यानी गवर्नमेंट क्या करने वाली है, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव पीएलआई, ये जो स्कीम्स हैं इनको बढ़ाने वाली है। ये पीएलआई स्कीम्स क्या होती है, मैंने आपको सुबह की पाँच बजे वाली जो वीडियो आती है उसमें मैंने समझा रखा है। पीएलआई स्कीम को मैंने काफ़ी बार उसमें पढ़ाया है। आप लोग सुबह की पाँच बजे वाली वीडियो जाकर ज़रूर देखा करो जो डेली अपलोड होती है, क्योंकि उसका कंटेंट बहुत ज़्यादा अलग तरीके से बनाया जाता है अलग अलग जगह से लेकर, जैसे कि पीआईबी, एयर यानी कि ऑल इंडिया रेडियो से लिया जाता है, उसके बाद द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस और इकोनॉमिक टाइम्स, इन सारे ही न्यूज़पेपर से ये उन वो सारी जो न्यूज़ कवर करी जाती हैं सुबह पाँच बजे वाली वीडियो में। और बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि इससे ज़्यादा टाइम उसमें लगा देता हूँ मैं। बहुत अच्छा कंटेंट आपको वहाँ पे मिलता है, एक बार जाकर ज़रूर देखना, और वो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है तो उसे जाकर ज़रूर देखा करो। ओके, नाउ बढ़ते हैं आगे। यहाँ पर पीएलआई स्कीम क्या है, मैंने उसमें काफ़ी बार बता रखा है। तो ये जो पीएलआई स्कीम है इसमें क्या होगा, जो इंसेंटिव्स वगैरह ये गवर्नमेंट हमारी प्रोवाइड करवाएगी। गवर्नमेंट जो है बढ़ाने की बात कर रही है for manufacturing, pharmaceutical, medical devices, electronics, electronics announced under the Atmanirbhar Bharat package to, to six more sectors he said. यानी कि क्या है कि देखो इंसेंटिव्स वगैरह को बढ़ाने की बात करी जा रही है, जो सरकार है वो इंसेंटिव्स बढ़ाएगी जिससे कि हमारे यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा हम लोग को फ़ायदा देखने को मिलेगा। जो भी डोमेस्टिक एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको यहाँ पे काफ़ी फ़ायदा देखने को मिलेगा अगर सरकार उन्हें इंसेंटिव्स वगैरह प्रोवाइड करवाएगी तो। यानी कि एक तरफ से जो स्टेप है हमारा, हम सेल्फ रिलायंस, आत्मनिर्भर भारत को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर। ओके, नाउ चलो बढ़ते हैं आगे और नेक्स्ट आर्टिकल पे आते हैं। पेज नंबर वन हुआ हमारा पूरी तरह से कंप्लीट। पेज नंबर टू पे आप लोग को एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पे नजर आएगा। ये पेज नंबर टू पे ये आर्टिकल बेसिकली एयर क्वालिटी को लेकर है कि जो दिल्ली की एयर क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा पुअर कैटेगरी में है आज के टाइम पे भी। ठीक है, अब ये कैसे पता चलता है कि हाँ एयर क्वालिटी पुअर कैटेगरी में, इस जगह की पुअर कैटेगरी में, इस जगह की गुड कैटेगरी में, इस जगह की सेटिस्फैक्ट्री में है, तो ये कैसे पता चलता है? तो देखो इन सबको पता लगाने के लिए एक दो चीज़ें हमारे पास, एक तो है हमारे पास सफ़र, दूसरी चीज़ है हमारे पास ए क्यू आई। ठीक है, तो इन दोनों के बारे में कवर करेंगे, ये है क्या चीज़ें। तो चलो आपको टेलीग्राम पर इसके बारे में प्रोवाइड कर दिया गया है। तो ये एयर क्वालिटी इंडेक्स है क्या, सबसे पहले इसको कवर करेंगे। देखो ए क्यू आई जो है एक ये इंडेक्स है जो कि आपको डेली एयर क्वालिटी के बारे में बताता है, कि डेली बेसिस पे बताता है कि कैसी एयर क्वालिटी है।
और ये कैलकुलेट करता है कैसे एयर को, मैं भी आपको बताऊंगा। और इसमें जो देखो ये जो एयर है इसके अंदर कैलकुलेट करी जाती हैं एट मेजर पॉल्यूटेंट्स को, जो आठ सब्सटेंसेस है केमिकल सब्सटेंसेस, उनको यहाँ पे मेजर करा जाता है, जैसे कि ground level ozone, P M ten, P M two point five, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, ammonia, lead. तो ऐसे पॉल्यूटेंट्स को इसके अंदर कैलकुलेट करा जाता है और फिर उसके बाद पता लगाया जाता है कि हाँ ये जो एयर है वो कौन सी कैटेगरी में आती है। नाउ कैटेगरी के अंदर डालने के लिए हमने कलर इंडिकेशन दे रखा है। अगर यहाँ पर पॉल्यूटेंट्स बहुत ज़्यादा कम है और एयर जो है वो फ्रेश है तो उसको रेड सॉरी ग्रीन कलर का इंडिकेशन मिलेगा। उसके बाद अगर एयर के अंदर थोड़े बहुत पॉल्यूटेंट्स मौजूद हैं तो उसके बाद उसे थोड़ा सा डार्क ग्रीन मिलेगा, और उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा अगर पॉल्यूटेंट्स हैं तो उसे पिंक मिलेगा, ठीक है। अगर और ज़्यादा पॉल्यूटेंट्स हैं तो येलो मिलेगा। यानी कि जितनी ज़्यादा बुरी एयर होती रहेगी, जितने ज़्यादा केमिकल सब्सटेंसेस आते रहेंगे एयर के अंदर, उतने कलर चेंज होता रहेगा और फाइनली एक रेड कलर आएगा जो कि बहुत ही ज़्यादा खतरनाक का यहाँ पे साइन है। यानी कि जो एयर की क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है और आपके शरीर के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है। आपको हार्ट डिजीजेस के लिए, heart diseases, lung diseases produce हो सकती हैं आपके शरीर में अगर यहाँ पर ऐसी टाइप की कोई एयर है तो। यानी कि किसी एयर को रेड कलर का अगर इंडिकेशन मिला हुआ है तो फिर वो बहुत ज़्यादा आपके शरीर के लिए भी बहुत बहुत ज़्यादा वो खतरनाक है। ओके, नाउ सफ़र क्या है इसके बारे में बात कर लेते हैं। ये जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और यूपीएससी ने ये दोनों टॉपिक्स दे रखे हैं, ठीक है। यूपीएससी का सिलेबस के लिए काफ़ी बच्चे बोल रहे हैं तो यूपीएससी का सिलेबस मैं जल्दी लेकर आऊँगा और आपके वीडियो अपलोड कर दूंगा उसकी भी। तो जो यूपीएससी के सिलेबस में ये सारी चीज़ें हैं, environment pollution and degradation, government policies and interventions, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको लिंक करना है इस तरीके से। देखो सिलेबस में ये चीज़ें मेंशनड है, करंट अफेयर हमारा सफ़र हो गया, अब हमने इस तरीके से लिंक कर दिया। अब ये सफ़र की सबसे पहले फुल फॉर्म देखो क्या है, system of air quality and weather forecasting and research. Simple सी बात है, नाम से समझ गए कि जो एयर क्वालिटी है और वेदर फोरका वेदर है उसको फोरकास्ट करना और उसके ऊपर रिसर्च करना। ओके, तो ये हमारा सफ़र का काम होता है। ओके, एयर क्वालिटी इंडेक्स की जो है रिपोर्ट डेली बेसिस पे आती है, उसको याद रखना, ठीक है। नाउ यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, आप लोगों को देखने को मिलेगा जो ये सफ़र सिस्टम है ये इंडिजीनियसली डेवलप करा गया Indian Institute of Tropical Meteorology के द्वारा पुणे में जो है, और आईएमडी के द्वारा, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के द्वारा। आईएमडी का आज एक और आर्टिकल है, उसको भी हम कवर करेंगे। और यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, देखो जो ये सफ़र बॉडी है हमारी, ये सारे ही टाइप के वेदर्स को और इनके जो वेदर्स कह सकते हो, इनके पैरामीटर्स को मॉनिटर करती है, ठीक है। इन सारे ही वेदर्स को चेक करती है, जैसे कि टेम्परेचर हो गया, rainfall, humidity, wind speed, wind direction, ठीक है, विंड स्पीड, विंड डायरेक्शन, इन सारी चीज़ों को मॉनिटर करती है ये हमारी सफ़र बॉडी। तो इंपॉर्टेंट बॉडी है, इसके बारे में भी याद रखना, ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखी जाती हैं सफ़र के द्वारा। ओके, नाउ यहाँ पे इस आर्टिकल से दो चीज़ें निकल के आई हैं इंपॉर्टेंट, एक है हमारा ए क्यू आई और दूसरा है सफ़र, तो हमने इनको कवर कर लिया है। नाउ बढ़ते हैं आगे और पेज नंबर एट पे आप लोगों को एक छोटा सा आर्टिकल देखने को मिलेगा, ये वाला। आप लोग जो डेली व्यूअर है, जो डेली ही एनालिसिस को देखते हैं, वो समझ गए होंगे क्यों इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एक छोटी सी इंफॉर्मेशन दी गई है ईडी के बारे में। देखो यहाँ पे बिनीश कोदियरी को यहाँ पर आ, क्या करा गया है, सस्पेक्ट करा गया है किसके केस में, मनी लॉन्ड्रिंग के केस में, ठीक है। अब यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग केस में इनको लिया गया है, इनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन चल रही है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें कौन करता है, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। अब इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे लिए जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है वो है ईडी, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। ये कौन सी बॉडी है इसके बारे में जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बात करते हैं ईडी की, तो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा जो डायरेक्टरेट ऑफ एनफोर्समेंट है या फिर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट भी कह सकते हो, ये एक लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है जो कि इकोनॉमिक क्राइम्स को कंट्रोल करती है। Okay, like money laundering, money laundering जैसे कि क्या होता है कि आप लोग ने देखा होगा, काफ़ी सारे न्यूज़ वगैरह पढ़ी होगी, मनी लॉन्ड्रिंग काफ़ी शब्द ये यूज़ करा जाता है, काफ़ी न्यूज़ में आता है। तो मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब क्या होता है कि देखो जैसे कि किसी के पास ब्लैक मनी है तो वो किसी तरीके से उसे वाइट मनी में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। यानी कि जो ब्लैक मनी होता है उसको वो मार्केट के अंदर उतार देता है, तो इसको हम लोग कहते हैं मनी लॉन्ड्रिंग। और ये इस मनी लॉन्ड्रिंग को टैकल आउट करने के लिए हमने बना रखा है एक बॉडी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। ये सारे के सारे जो भी इकोनॉमिक क्राइम्स होते हैं, मनी रिलेटेड क्राइम्स होते हैं, उनको टैकल आउट करता है। और इसके अंदर कौन-कौन से ऑफिसर्स होते हैं, Indian revenue service, Indian corporate law service, Indian police service and the last Indian administrative service IAS। यानी कि ये सारे के सारे जो सर्विसेज हैं यूपीएससी यूपीएससी क्लियर करने के बाद मिलती हैं। तो जो है ये सारी सर्विसेज वाले भी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के अंदर होते हैं, तो आपको इसके बारे में भी पता होना चाहिए। नाउ बढ़ते हैं आगे, पेज नंबर टेन पे आप लोग को एक और छोटा सा आर्टिकल मिलेगा, ये भी मालाबार नेवल एक्सरसाइजेस के बारे में है। हमने काफ़ी बार मालाबार नेवल एक्सरसाइज को पढ़ा है डिटेल में। तो ये जो एक्सरसाइज है ये नवंबर में कंडक्ट होने वाली है और अगले सप्ताह में ये कंडक्ट होगी ये एक्सरसाइज। अब ये मालाबार नेवल एक्सरसाइज क्या है इसके बारे में जान लेते हैं, कौन-कौन सी कंट्रीज मिलकर इस ने-, नेवल एक्सरसाइज को कंडक्ट करा रही हैं। ओके, अब ये जो मालाबार एक्सरसाइज का टॉपिक है ये इंटरनेशनल रिलेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके अंदर काफ़ी सारी कंट्रीज हैं इंडिया के साथ। ओके, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया अभी न्यूज़ में इतना क्यों है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया पहली बार इसके अंदर इंक्लूड होने वाला है।
हालांकि कंट्रीज़ कौन-कौन सी हैं इसके अंदर, इंडिया हो गया, यूएस हो गया, जापान हो गया, और अभी यहाँ पर पहली बार ऐसा हो रहा है कि ऑस्ट्रेलिया इसके अंदर ऐड हो चुका है। तो ये जो है चार कंट्रीज़ मिलकर इस नेवल एक्सरसाइज को कंडक्ट कराएंगी। ओके, नाउ ये जो आर्टिकल है जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, और यूपीएससी ने देखो कितने सारे टॉपिक्स दे रखे हैं अपने यूपीएससी सिलेबस में, जैसे कि government policies and interventions, bilateral groupings and agreements, groupings and agreements involving India और affecting India's interest, effects of policies, politics of countries on India's interest, ये सारे यूपीएससी की तरफ से टॉपिक्स दिए हुए हैं सिलेबस में, प्रेजेंट हैं ये सारे टॉपिक। आपका करंट अफेयर क्या है, मालाबार एक्सरसाइजेस, तो आपको इस तरीके से जो है लिंक करना है। और साथ ही साथ ये जीएस पेपर टू के साथ साथ जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करें मालाबार एक्सरसाइजेस की, तो ये पहले, पहले ये ट्राइलेटरल एक्सरसाइज हुआ करती थी, आज के टाइम पे ये क्वाड्रिलेटरल हो चुकी है क्योंकि इसके अंदर ऑस्ट्रेलिया भी ऐड हो चुका है। ट्राइलेटरल यानी कि किस किस के बीच में, इंडिया, यूएसए और जापान के बीच में ये हुआ करती थी। फिर धीरे धीरे अभी यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया ऐड हो गया है, तो अब यहाँ पे क्वाड्रिलेटरल हो चुकी है। अब चार कंट्रीज मिलकर इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराएंगे। पर्पज़ आपको पता ही है, चाइना का इतना ज़्यादा हम लोग यहाँ पे इशू देखने को मिल रहा है, इंडिया चाइना के टेंशन्स और इंडिया और या आप कह सकते हो यूएसए के टेंशन, इसको यहाँ पे इसको टैकल आउट करने के लिए कंट्री साथ में है। साथ ही साथ जो इंडो पैसिफिक रीजन है उसको उसकी सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर ये काम करेंगे ये चारों कंट्रीज़ मिलकर, क्योंकि चाइना का हम लोग काफ़ी ज़्यादा हाथ देखते हैं इंडो पैसिफिक रीजन में भी, वो काफ़ी बार जो है उसका एग्रेशन देखने को मिलता है, तो उसको रोकने के लिए ये चारों कंट्रीज साथ में आई हैं और ये चारों कंट्रीज़ अपनी नेवल एक्सरसाइज कंडक्ट कराएंगी और बताएंगी कि हाँ बिल्कुल हम लोग सबसे अलग है और चाइना को टैकल आउट कर सकते हैं। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग को ये देखने को मिलेगा उसी सेम पेज के ऊपर, जो सीपीसीबी है इसने जो है बोला कि जो रेल स्टेशंस हैं, यानी कि रेल स्टेशंस पे जो भी पॉल्यूशन होता है, जैसे कि एयर पॉल्यूशन भी होता है, वाटर पॉल्यूशन भी होता है और साथ ही साथ नॉइस पॉल्यूशन भी होता है। रिपीट करता हूँ, एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन और नॉइस पॉल्यूशन, ये तीनों ही पॉल्यूशन होते हैं, ठीक है। तो इनको कंट्रोल करा जाए ऐसा सीपीसीबी ने बोला। अब यहाँ पे सीपीसीबी क्या है, इसने एयर रेल स्टेशंस को कंट्रोल करने के लिए बोल दिया, तो ये बॉडी है कौन सी, ये है सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। तो ये सीपीसीबी बॉडी आपने इसके बारे में कल, कल शायद बताया था, कल, आ, मैंने क्वेश्चन पूछा था तो कल सभी लोगों ने इसके बारे में आंसर भी बताया था। तो सीपीसीबी के बारे में कवर करते हैं हम लोग, ये कौन सी बॉडी है। तो central pollution control board of India, ये एक स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ministry of environment, forest and climate change के अंडर में आती है, ठीक है। ये एस्टेब्लिश कब करी गई थी, 1974 में। पहले क्या था ये, पहले था water prevention and control pollution act, लेकिन उसके बाद यहाँ पे ये 1981 में ये था air pollution, air, uh, sorry, air prevention and control of pollution act 1981 में था।
लेकिन फाइनली वाटर पॉल्यूशन और एयर पॉल्यूशन क्या होता है ये आपको मुझे बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सभी को पता होगा वाटर पॉल्यूशन और एयर पॉल्यूशन क्या होते हैं, ठीक है। नाउ ये याद रखना कि जो इसको सीपीसीबी को हमने एस्टेब्लिश किया है वो इन दोनों एक्ट के अंडर में एस्टेब्लिश किया है, वाटर पॉल्यूशन और एयर पॉल्यूशन को। नाउ अब सीपीसीबी सारी चीज़ों को देखती है, water, air, noise. Okay, now तो अब हम बात करते हैं, देखो सबसे मेन पावर क्या होती है सीपीसीबी की, कि जो भी सेंट्रल है, जो भी स्टेट गवर्नमेंट है, केंद्र सरकार, राज्य सरकार, उनको एयर एंड वाटर पॉल्यूशन के मैटर्स के ऊपर और उनके मैटर्स के ऊपर एडवाइस करना कि किस तरीके से इनको टैकल आउट करना है। तो air pollution and water pollution के मैटर्स के ऊपर जो है एडवाइस करने का काम है इसका सीपीसीबी का। ओके, नाउ आगे बढ़ें, फाइनली आते हैं वर्ल्ड पेज के ऊपर, पेज नंबर थर्टीन। यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा फ्रांस से रिलेटेड दो आर्टिकल हैं और यहाँ पे वही यूएसए का अपना सिस्टम चल ही रहा है। यूएसए में इलेक्शन आने ही वाले हैं, तो वो ट्रंप बाइडन, ट्रंप बाइडन, वही अपना यूएसए अपने इलेक्शन के अंदर बिजी है। ओके, और यहाँ पर आपको नज़र आएगा फ्रांस में जो बवाल चल रहे हैं। चलो अब इसको डिस्कस करते हैं, देखो हुआ क्या है। पहले तो इसका एक और जो पहले वाला मैटर है वो समझो कि जो फ्रांस के फ्रांस के जो प्रोडक्ट्स हैं उसको मुस्लिम कंट्रीज बॉयकॉट क्यों कर रही हैं। वो इसलिए कर रही हैं क्योंकि फ्रांस में एक टीचर थे, फ्रांस में एक टीचर थे और उन टीचर ने क्या करा, अपने स्कूल में प्रॉफिट मोहम्मद की प्रॉफिट मोहम्मद की कार्टून पिक्चर्स दिखाई थी, ठीक है, प्रॉफिट मोहम्मद की कार्टून पिक्चर्स दिखाई थी और उन कार्टून पिक्चर्स को दिखाया जाता था स्टूडेंट्स को। नाउ फिर उसके बाद क्या हुआ, एक चेचन का लड़का, चेचन एक जगह है रूस में, तो वहाँ से एक लड़का गया फ्रांस, फ्रांस में जाकर उसने उस टीचर का गला काट दिया, ठीक है। तो ये हुआ काफ़ी ज़्यादा बवाल। अब उसका गला काट दिया उस टीचर का, तो फिर जो फ्रांस का हमारे फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रोन, उन्होंने क्या करा, सपोर्ट करा उसी टीचर को, ठीक है, बोला कि ऐसा नहीं करना चाहिए था, गला नहीं काटना चाहिए था और कुछ ऐसी कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट दे दी मुस्लिम्स के खिलाफ, ठीक है। तो क्या हुआ, मुस्लिम कंट्रीज भड़क गई और यहाँ पे टर्की का बहुत बड़ा रोल आया कि टर्की ने जो है भड़का दिया सभी लोगों को आगे की साइड, क्योंकि टर्की और फ्रांस के बीच में काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूट चलता है, आज नहीं बहुत पहले से चलता है, ठीक है। तो अब बहुत पहले से डिस्प्यूट चलता है, तो टर्की ने यहाँ पर अपना जो है मज़े ले लिए, बात इन्होंने पकड़ ली यहीं पर और बोला कि फ्रांस ऐसे कैसे कर सकता है और मुस्लिम कंट्रीज के खिलाफ यहाँ पे सारी बातें कैसे कर सकता है, बॉयकॉट करो सब लोग। तो अब यहाँ पे सारी कंट्रीज बॉयकॉट कर रही हैं फ्रांस के प्रोडक्ट्स को और आपको पता होगा फ्रांस ज़्यादातर कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा मशहूर है और फ्रांस दुनिया का थर्ड नंबर पे आने वाला एक्सपोर्टर है, बहुत बड़ा एक्सपोर्टर ही माना जाता है। डिफेंस प्रोडक्ट सारे के सारे एक्सपोर्ट करता है, आपको पता होगा डिफेंस प्लेन्स वगैरह, रफाल, रफाल की कंपनी कौन सी है, डेजॉल, और भी बहुत सारी कंपनीज हैं जो कि यहाँ पे फ्रांस में हैं, सारी चीज़ें परचेज करी जाती हैं। हालांकि डिफेंस प्रोडक्ट्स के ऊपर इतना ज़्यादा असर नहीं पड़ने वाला क्योंकि डिफेंस जो आप इक्विपमेंट्स लोगे वो कहाँ से लोगे, जाना आपको फ्रांस के पास ही पड़ेगा। हालांकि जो यहाँ पर असर पड़ रहा है वो कॉस्मेटिक्स को लेकर पड़ रहा है, क्योंकि फ्रांस कॉस्मेटिक्स के लिए भी काफ़ी ज़्यादा जाना जाता है, कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट्स के लिए। तो ये सारे प्रोडक्ट्स बाइकआउट करे जा रहे हैं और जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं उन्होंने अपने मॉल्स वगैरह से ये सारे प्रोडक्ट्स वगैरह बाहर निकाल दिए गए, बाहर निकाल दिए हैं। तो फिर ये थी पूरी सिचुएशन। अब आपको इसका बैकग्राउंड समझ में आया होगा ये क्या है सिचुएशन आखिरकार में। एक टीचर थे, ठीक है, उनका गला काट दिया किसी चेचन के लड़के ने जाकर, तो फिर इस तरीके से जो है ये बवाल शुरू हुआ। लेकिन ये तो बवाल हमारा पाँच दिन चल ही, पाँच दिन पहले से चल रहा है, लेकिन अभी परसों यहाँ पर एक और यहाँ पे देखने को मिला डिस्प्यूट। क्या देखने को मिला कि जो फ्रांस में, अ, फ्रांस में एक नीस, फ्रांस में एक नीस जगह है, वहाँ पे नोट्रे डेम, अ, एक चर्च है, वहाँ पर क्या हुआ, नाइफ अटैक देखने को मिला, ठीक है, नाइफ अटैक देखने को मिला। तो उसके बाद ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस देखने को मिल रही है वहाँ पर। फिर जो फ्रांस के प्रेसिडेंट आए इमैनुअल मैक्रोन, उन्होंने बोला कि मैं अपने सोल्जर्स को सब जगह फैला दूंगा, ऐसे बवाल देखने को मिल रहे हैं बार बार। तो फिर अब यहाँ पर कल भी ये न्यूज़ आ चुकी थी कि जो फ्रांस है उसने अपने सेवन थाउजेंड सोल्जर्स को डिप्लॉय कर दिया है, फैला दिया है सभी जगह पर कि यहाँ पर ऐसी सिचुएशन देखने को ना मिले। तो उसी को रिगार्डिंग यहाँ पे सेकंड अरेस्ट करा गया है आफ्टर फ्रांस नाइफ अटैक, यानी कि नाइफ अटैक के बाद सेकंड अरेस्ट कर लिया गया है। और फ्रांस ने यहाँ पर इस तरीके से, अब देखते हैं यहाँ पे किस तरीके से जो है वो अपने सिचुएशन को टैकल आउट करता है। यहाँ पर काफ़ी सारी परेशानियाँ देखने को मिल रही हैं। ओके, ये मैंने आपको बता दिया क्यों मुस्लिम कंट्रीज़ यहाँ पर फ्रांस के अगेंस्ट वगैरह हैं, ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी ऑलरेडी। नाउ चलते हैं editorials के ऊपर। editorials हमारे आज के इंपॉर्टेंट नहीं है बिल्कुल भी, ये हमारा रेन से रिलेटेड हो गया क्योंकि अभी आपको हैदराबाद में कितनी तगड़ी बारिश देखने को मिली थी, बहुत ज़्यादा। ये हमारा यूएस के इलेक्शन को देखने को मिल गया, तो आप इन आर्टिकल्स को स्किप कर सकते हो। और सैटरडे को हमारा जो पेज नंबर सेवन होता है वो ग्राउंड जीरो आता है, इस ये आर्टिकल भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आप जो है पढ़ सकते हो इसको, अदरवाइज़ आपका मन चाहे तो आप पढ़ सकते हो क्योंकि न्यूज़पेपर आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, और नहीं मन हो तो आप छोड़ भी सकते हो इसको, ठीक है। नाउ यही दो छोटे छोटे आर्टिकल दिखे जो कि यहाँ पर, अरे यार ये वाला आर्टिकल भी हम कवर कर चुके हैं ना, अभी जो हमने फ्रांस को रिलेटेड आर्टिकल कवर किया है। नीस के अंदर जो है काफ़ी ज़्यादा टेरर देखने को मिल रहा है, और, अ, ये 18 ईयर ओल्ड बॉय चेचन का जो लड़का था ये गया, इसने जो है, अ, गला काट दिया था उस टीचर का, ये चीज़ें मैंने बता दिया। और जो प्रॉफिट मोहम्मद का कार्टून पिक्चर दिखाता था वो टीचर, ठीक है, और वो टीचर प्रॉफिट मोहम्मद का कार्टून, उस प्रॉफिट मोहम्मद जी का यहाँ पे कार्टून जो है वो किसने बनाया था, वो चार्ली हेब्डोज ने बनाया था, ठीक है, इसने पब्लिश किया था। और चार्ली हेब्डो ऑफिस के अंदर भी ये कई साल पहले की बात है, जो चार्ली हेब्डो ऑफिस है उसको भी अंदर बॉम्बार्डिंग वगैरह कर दी गई थी। तो उसके बाद यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखने को मिली, तो मैंने आपको ये बता दिया है मुस्लिम्स को क्यों इसके एंग्री हैं इतना ज़्यादा और क्यों यहाँ पे बॉयकॉट वगैरह कर रहे हैं। नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग को छोटा सा यहाँ पे ये दिखेगा, ये मानसून को रिलेटेड आर्टिकल है, लेकिन यहाँ पे मानसून से रिलेटेड कुछ ज़्यादा आर्टिकल है नहीं। यहाँ पर बात करी जा रही है इंडिया को ज़रूरत एक बेटर साइंस की कि वो ज़्यादा प्रिपेयर रहे डिज़ास्टर को मैनेज करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे अब की बार इस साल काफ़ी ये चीज़ें देखने को मिली। आपको पता होगा कि जून से क्या क्या चीज़ें देखने को मिल रही हैं, ठीक है। जून से जो है बारिश अब की बार काफ़ी हुई है, तो यहाँ पे जो आईएमडी है जो कि यहाँ पर बारिश वगैरह की फोरकास्टिंग करती है, अंदाज़ा लगाती है कि यहाँ पर बारिश होगी कल या नहीं, या नहीं होगी, तो ये सारा जो ये सारी चीज़ें जो फोरकास्ट करती है वो आईएमडी करती है। आईएमडी की फुल फॉर्म है इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये अच्छी तरीके से फोरकास्ट ही नहीं कर पा रही है, यानी कि अंदाज़ा लगा ही नहीं पा रही है क्या होना है क्या नहीं होना है, जिसकी वजह से जो है डिज़ास्टर्स काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ रहा है, डिज़ास्टर का काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट कर रहे हैं वो, तो ठीक है। तो इसके ऊपर बात हो रही है कि इंडिया को एक बेटर साइंस की ज़रूरत है कि अच्छी तरीके से पता लगाया जाए, अच्छी तरीके से वेदर को फोरकास्ट करा जाए। अगर अच्छी तरीके से वेदर फोरकास्ट नहीं हो पाएगा तो भी हम लोग डिज़ास्टर को मैनेज नहीं कर पाएंगे। अगर अच्छी तरीके से हम लोग वेदर को फोरकास्ट कर लेते हैं और उसकी जांच पड़ताल कर लेते हैं कि हाँ क्या सिचुएशन है, तो उसको हम लोग अच्छी तरीके से फोरकास्ट कर लेंगे और अंदाज़ा लगा लेंगे और बच जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे फॉर एग्जांपल मान लो कोई जगह है जिस पे बारिश होने वाली और ये बहुत गहरी जगह है, गड्ढे में ये जगह है, ठीक है, मतलब कि बहुत निचला एरिया है वो, तो क्या होगा वहाँ पे अगर थोड़ी सी बारिश होती है तो बाढ़ आ जाती है, समझ लो, है ना, सब कुछ बह जाता है। तो फिर इसमें क्या होगा, अगर आईएमडी बॉडी है तो वो अगर बारिश आनी होगी तो वो जल्दी से बता देगी, ठीक है। लॉन्ग टर्म का तो बता देती है, यानी कि अगर काफ़ी दिन बाद आनी है बारिश तो, तो ये प-, चलो पता चल जाता है, लेकिन जो शॉर्ट टर्म है, शॉर्ट टर्म आ जाता है, ये शॉर्ट टर्म में बारिश वगैरह हो जाती है, ये चीज़ें अच्छी तरीके से नहीं फोरकास्ट कर पा रहे हैं। और आपको यहाँ पर ये चीज़ यहाँ, यहाँ, यहाँ पे ये चीज़ जानने को मिलेगी, अगर हम लोग फोरकास्ट नहीं कर पाते हैं तो यहाँ पे बारिश होगी खूब, और बारिश होगी तो इतना टाइम मिलेगा नहीं कि हम लोग सब चीज़ें शिफ्ट कर सकें। अब फिर उससे जा उससे प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, लोगों की जाने तक चली जाएंगी। तो यहाँ पर ये सिचुएशन है और इसको देखते हुए बोला गया कि जो इंडिया को एक बेटर साइंस की यहाँ पे हम लोगों को ज़रूरत है, ओके। और आईएमडी क्या है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, ये वही चीज़ है जो कि वेदर को फोरकास्ट करता है। ये सारी चीज़ें ऑलरेडी यहाँ पे टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दी गई हैं और ये मैंने आपको काफ़ी बार बता भी चुका हूँ आईएमडी के बारे में, हालांकि काफ़ी दिन हो गए पड़े हुए, तो आप इसके बारे में देख सकते हो। आईएमडी जीएस पेपर वन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आईएमडी एक एजेंसी है जो कि आती है ministry of earth science of the government of India के अंडर में। इसका काम होता है वेदर को फोरकास्ट करना, ऑब्जर्व करना, जो भी मौसम है उसको फोरकास्ट करना और पता लगाना कल बारिश होगी या नहीं होगी, और भी ऐसी सिचुएशन को पता लगाने का यहाँ पे काम होता है। और इसका जो ऑफिस है, हेडक्वार्टर है, वो न्यू दिल्ली में है, इसको भी याद रखना। सॉरी न्यू दिल्ली में नहीं है, एक बार चेक करते हैं।
न्यू दिल्ली में ही है, ठीक है। मुझे ये याद था, देखो पहले शिमला में था 1905 में, उसके बाद पुणे में पहुंच गया 1928 में, फिर उसके बाद फाइनली 1944 में न्यू दिल्ली में आया और न्यू दिल्ली में ही है अभी तक। ओके, तो गाइज इसी के साथ हुआ आज का हमारा Newspaper Analysis समाप्त। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। और टेलीग्राम पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, टेलीग्राम का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे ही दिया, दे ही दिया गया है। ओके, तो लाइक है हमारा 350 प्लस, तो लाइक करके आप वीडियो को सपोर्ट दिखा सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल। आज के लिए bye bye, have a nice day.